थाना शाहगंज क्षेत्र में युवक की गोली मारकर की गई हत्या में नामजद तीन लोगों को गवाहों के मुकरने पर साक्ष्य के अभाव में अपर जिला जज नसीमा ने बरी करने के आदेश दिए हैं। इस मामले में वरिष्ठ अधिवक्ता रामप्रकाश शर्मा, पुष्पेन्द्र पचौरी और हरसुल राठौर के तर्क पर बरी करने के आदेश दिए गए हैं।
थाना शाहगंज क्षेत्र में युवक की गोली मारकर की गई हत्या में नामजद तीन लोगों को कोर्ट ने बरी कर दिया है। वादिया जमीला ने थाने पर तहरीर देकर आरोप लगाया कि उसका पुत्र कुर्बान खां 4 दिसंबर 2019 की शाम मुल्ला की प्याऊ से स्कूटी पर आ रहा। साई विहार कॉलोनी के पास कलौआ कन्हैया रफीक निवासी बारह बीघा नरीपुरा ने रोककर उसके साथ मारपीट। युवक जान बचाने के लिए भागा तो गोली मार दी गई। युवक को इलाज के लिए एसएन हॉस्पिटल ले गए, लेकिन चिकित्सकों ने मृत घोषित कर दिया था। पूर्व में भी आरोपियों ने क्षेत्र में एक हत्या की थी। उसमें वादिया के पुत्र ने पीड़ित परिवार की मदद भी की थी। उसी तरफ से हत्यारोपी रंजिश मानते चले आ रहे थे। वादिया पक्ष के गवाहों के मुकरने और आरोपियों के वरिष्ठ अधिवक्ता रामप्रकाश शर्मा, पुष्पेंद्र पचौरी और राठौर के तर्क पर बरी करने के आदेश दिए गए हैं। सी न्यूज के लिए उमेश शर्मा की रिपोर्ट।